क्या आपको पता है हम सब एक छोटे से सेल से बने हैं जिसको जाइगोट बोला जाता है। वो जाइगोट क्या है? बेसिकली जब एक स्पर्म एंड एग फर्टिलाइज करता है उससे क्या बन जाता है? जाइगोट। और वो जाइगोट क्या करता है? आगे कॉन्टिन्यूसली डिवाइड होता रहता है। जैसे एक सेल बना जिसको हम बोल रहे हैं जाइगोट, ठीक है, ये जाइगोट ने क्या किया? ग्रो किया। ग्रो करके क्या किया? यहाँ पे दो सेल्स बना लिए, ठीक है। ये दो सेल्स थे, इन्होंने ग्रो किया, ग्रो करके फिर से क्या कर दिया? डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो दो से हमारे पास कितने हो गए? चार सेल्स बन गए। ये फर्दर डिवाइड करेंगे ग्रो कर करके, ठीक है। जैसे यहाँ पे इससे दो सेल्स बन गए, फिर इससे हमारे पास दो सेल्स बन गए, इससे आगे दो सेल्स बन गए। तो ऐसे क्या होता है, कॉन्टिन्यूसली Cell Division होती जाती है, जिसके कारण क्या है, एक छोटे से जाइगोट से क्या हम इतना बड़ा एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बन जाता है, ठीक है। ये जो एक सेल है जो डिवाइड करता है बच्चों, इसको हम क्या बोलते हैं? This is known as a parent cell, ठीक है। ये क्या है? It is a parent cell. और ये पेरेंट सेल क्या कर रहा है, यहाँ पे डिवाइड होके क्या फॉर्म करता है? डॉटर सेल्स, ठीक है। फिर से ये डॉटर सेल्स हैं, ये ग्रो करेंगी, ये पेरेंट सेल बनेंगी, उनसे आगे दो सेल्स बन रहे हैं, ये फिर पेरेंट सेल बनेंगे, ये ग्रो करेंगे, ग्रो करके ये डिवाइड करते डॉटर सेल्स बनती हैं। मतलब एक सेल से क्या है, वहां पे कितना बड़ा मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बन जाता है, लाइक ह्यूमन बींग्स, ठीक है। ये साइकिल कंटिन्यू चलता रहता है, ठीक है। डिवाइड हुआ, न्यू सेल बन गया, वो न्यू सेल फिर से ग्रो करता है, फिर डिवाइड करता है, फिर न्यू सेल बन जाता है। तो बेसिकली जो सेल, Cell Division है उससे क्या हो रही है, ग्रोथ हो रही है, ठीक है। हमने फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़ा था कि जब सेल डिवाइड होता है उससे क्या होती है, ग्रोथ होती है। तो ग्रोथ क्या है, हर लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक करेक्टरिस्टिक फीचर है, ठीक है। तो बेसिकली अगर Cell Cycle की बात कर लेते हैं तो Cell Cycle हमारे पास क्या हो जाता है, what is a cell cycle, ठीक है, जिसमें क्या हो रहा है, कॉन्टिन्यूसली सेल ग्रो कर रहा है, ग्रो करके वो क्या करता जा रहा है, डिवाइड करता जा रहा है। तो Cell Cycle क्या हो जाएगा, it is a sequence of events, ठीक है। बेसिकली Cell Cycle में हमारे पास बच्चों तीन मेन इवेंट्स हो जाते हैं। फर्स्ट क्या होता है, it duplicates its genome, ठीक है। सेल यहाँ पे क्या करता है, अपने जीनोम को डुप्लीकेट करता है। बेसिकली हम बोल देते हैं डीएनए की रेप्लिकेशन करेगा, मतलब जो डीएनए है एक और कॉपी बनाते हैं, ठीक है। Cell Cycle में एक इवेंट हमारे पास क्या हो गया बच्चों, यहाँ पे डुप्लीकेशन ऑफ जीनोम, अपने जीनोम को डुप्लीकेट करता है, ठीक है। सेकंड हमारे पास क्या हो जाएगा, कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ सेल्स, ठीक है। सेल के जो कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं सेल्स के, उनकी फॉर्मेशन करता है, ठीक है। इनको क्या करेगा, फॉर्म करेगा, लाइक प्रोटीन्स, आरएनए, कार्बोहाइड्रेट्स, बहुत सारी ऑर्गेनल्स हैं, ठीक है, उन सब की वो सिंथेसिस करता है, synthesis of constituents of cell. और अल्टीमेटली क्या होता है, वो जो सेल है डिवाइड कर जाएगा, divides to form daughter cells, ठीक है, तो सेल साइकिल क्या है? बेसिकली एक सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स है जिसमें सेल क्या करता है, अपने जीनोम को डुप्लीकेट करता है, मतलब वहाँ पे हमें डीएनए की रेप्लिकेशन देखने को मिलेगी। साथ में क्या हो रहा है वहाँ पे, जो सेल के कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, ठीक है, वहाँ पे उसकी ग्रोथ के लिए जैसे हमने पढ़ा कि क्या हो रहा था, सेल था वो ग्रो किया, ग्रो करके डिवाइड किया, तो डिवाइड करने के लिए जैसे पेरेंट है, ठीक है, हर पेरेंट की ख्वाहिश होती है ना कि हम अपने बच्चों को सब कुछ दें। जैसे एक पिता है अपनी बेटी की शादी करता है, उसको क्या होता है कि जब वो उसको शादी करके एक नए घर में भेजता है, वो उसको सब कुछ देता है जो उसकी पहुँच में होता है। उसकी को-, कोशिश क्या होती है कि जब मेरी बेटी एक नए घर में जाए उसको सब कुछ मिले, वहाँ पे आराम से रहे। वैसे यहाँ पे जब एक पेरेंट सेल है वो डिवाइड करके अपनी एक डॉटर सेल बना रहा है, उसके बाद उसको भी क्या होगा कि जो कुछ मेरे पास है मैं अपनी बेटियों को दूं, तो जो भी इनके पास ऑर्गेनल्स हैं जो कुछ भी है वो सब क्या करते हैं, डुप्लीकेट करते हैं, इसको देते हैं। ठीक है, तो सेल्स के कॉन्स्टिट्यूएंट की सिंथेसिस होगी। अगर एक माइटोकॉन्ड्रिया दो बनेंगे ताकि दोनों को एक एक दे सके। ठीक है, थर्ड हमारे पास क्या है, अल्टीमेटली क्या हो रहा है सेल साइकिल में, वो सेल डिवाइड करेगा और हमारे पास क्या हो जाएँगे, डॉटर सेल्स बनते हैं। ठीक है, तो सेल साइकिल कुछ नहीं है, सिंपली एक प्रोसेस है जिसमें क्या हो रहा है, सेल ग्रो करता है और अल्टीमेटली हमारे पास क्या हो जाता है, सेल डिवाइड कर जाता है, न्यू डॉटर सेल्स बना देते हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करें नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाते हैं, phases of cell cycle. Phases of cell cycle हमें कौन-कौन से फेजेस देखने को मिलते हैं। ठीक है, एक तो यहाँ पे वर्ड है साइकिल, साइकिल का मतलब क्या है, वो कॉन्टिन्यूस प्रोसेस चलता जा रहा है। तो जैसे हम बात करें, ठीक है, सेल साइकिल की, तो मेनली यहाँ पे क्या होता है, दो फेजेस हमें देखने को मिलते हैं बच्चों। एक होता है हमारे पास I phase and second is M phase. I क्या है, इंटरफेज। ठीक है, आई हमारे पास क्या आ जाता है बच्चों, इंटरफेज, और एम क्या होता है, this is mitotic phase. ठीक है, दो फेजेस होते हैं सेल साइकिल में mainly, one is the interphase और सेकंड हमारे पास क्या होता है, माइटोटिक फेज। जो इंटरफेज है वो सेल का 95% ऑफ द टाइम लेता है। ठीक है, 95% of the time cell cycle में जो सेल है वो कहाँ पे मिलता है हमें, इंटरफेज में। सिर्फ 5% वो कहाँ पे होता है, एम फेज में। इंटरफेज को हम बेसिकली और क्या बोल सकते हैं, it is a preparatory phase. ठीक है, इंटरफेज को बच्चों हम और क्या बोल देते हैं, it is also known as preparatory phase, या फिर इसको और क्या बोल देते हैं हम, रेस्टिंग फेज। ठीक है, और एम फेज को क्या बोलते हैं बच्चों हम, it is known as dividing phase. ठीक है, तो अगर सेल साइकिल की बात कर रहे हैं, हमें वहां पे दो फेजेस देखने को मिल रहे हैं। वन is the interphase, जिसको हम प्रेपरेटरी फेज भी बोल रहे हैं या फिर रेस्टिंग फेज भी बोल रहे हैं। दूसरा फेज हमारे पास यहाँ पे कौन सा आ जाता है, माइटोटिक फेज, या फिर उसको हम क्या बोल सकते हैं, डिवाइडिंग फेज। ठीक है, इसके रेस्टिंग से हमने ये नहीं समझना कि सेल कुछ काम नहीं कर रहा। ठीक है, जो मैक्सिमम काम होता है सेल डिवीजन में वो हमें कहाँ पे देखने को मिलता है, इन द इंटरफेज। ठीक है, दूसरा नाम इसका क्या था, प्रेपरेटरी फेज। तो ये क्या करते हैं, तैयारी करते हैं। ठीक है, प्रिपरेशन करते हैं। किस चीज की तैयारी करते हैं, बेसिकली डिवीजन की।
ठीक है, जो एम फेज है, सेल जब एम फेज में जाएगा, डिवाइडिंग फेज में जाएगा, वहाँ पे जाके एक्चुअल में सेल डिवीजन होगी। तो उस सेल डिवीजन के लिए तैयारी कौन करता है? इंटरफेज। जैसे शादी होनी है, शादी तो सिर्फ एक दो घंटों की होती है, एक दिन की होती है, लेकिन उसके लिए सारी फैमिली क्या है, छः छः महीनों से साल से तैयारी करती रहती है। वैसे यहाँ पे 95% ऑफ द टाइम क्या होता है, सेल साइकिल का इंटरफेज में निकलता है। किस लिए निकलता है? वो तैयारी कर रहा है। किस चीज़ की तैयारी कर रहा है? माइटोटिक फेज की। जैसे हम ह्यूमंस की एग्जांपल से समझते हैं, ह्यूमंस में क्या होता है, जो एक सेल साइकिल होता है वो 24 आवर्स का होता है, जिसमें से 23 आवर्स कहाँ पे होते हैं? इन द इंटरफेज. ठीक है, इंटरफेज में 23 आवर्स होते हैं, एम फेज में सिर्फ एक ही घंटा लगता है। ठीक है, एक दिन की शादी के लिए हम लोग छः छः महीनों से साल से लगे रहते हैं, कभी कपड़े ले रहे हैं, कभी मिठाइयाँ तैयार करवा रहे हैं, बहुत कुछ करते हैं। सिर्फ शादी क्या है, एक दिन की। वैसे ही एक घंटे की सेल डिवीजन होनी है, लेकिन उसके लिए क्या है, जो सेल है तेईस घंटे तैयारी कर रहा है, इंटरफेज में लगा हुआ है, बहुत कुछ बना रहा है। ठीक है, तो ध्यान रखना है जो हमारे पास इंटरफेज होता है वो लॉन्गेस्ट फेज होता है as compare to mitotic phase. ठीक है, 95% ऑफ द टाइम कौन ले रहा है? इंटरफेज, और एम फेज क्या है, सिर्फ हार्डली 5%। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, लाइक ईस्ट। ठीक है, ईस्ट में जो सेल साइकिल होता है वो कितने टाइम का होता है? इट इज ऑफ 90 मिनट्स, जिसमें से क्या है 85 मिनट्स हमारे पास क्या आ जाएंगे, इंटरफेज, और हार्डली 5 मिनट में क्या हो जाएगा, उसका सेल डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे भी जो ईस्ट सेल है 85 मिनट्स पूरी तैयारियां कर रहा है कि हमने सेल डिवाइड करना है, और उसको हार्डली 5 मिनट भी नहीं लगते एम फेज में जाके सेल को डिवाइड करने में। ठीक है, ई कोलाई की बात कर लें, ई कोलाई में सेल डिवीजन क्या को टाइम कितना लगता है, that is 20 minutes. ठीक है, तो इससे हमें क्या देख रहे हैं कि जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स हैं सब में जो सेल साइकिल है उसका भी ड्यूरेशन अलग है। किसी को ज़्यादा टाइम लग रहा है, 24 आवर्स लग रहे हैं, और ई कोलाई जैसे एक बैक्टीरिया सिंपल सा, उसको हार्डली 20 मिनट्स लगते हैं सेल डिवाइड होने में। ठीक है, तो जो टाइम ड्यूरेशन है हर ऑर्गेनिज्म की वेरी करती है, तो उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, जो इनका इंटरफेज और एम का टाइम है वो भी वेरी कर रहा है। ठीक है, वो फिक्स नहीं है। सिर्फ ध्यान के रखना, कोई भी ऑर्गेनिज्म जब सेल डिवीजन करेगा वहां पे हमें दो फेजेस देखने को मिल रहे हैं। One is interphase, that is preparatory और रेस्टिंग फेज, बट इससे हमने कंफ्यूज नहीं होना कि सेल तो आराम कर रहा है भाई, कुछ नहीं कर रहा। ठीक है, मोस्ट एक्टिव होता है वो, बहुत ज़्यादा मेटाबॉलिज्म करता है यहाँ पे। ठीक है, रेस्टिंग सिर्फ इसलिए बोलते हैं कि अगर हम उस टाइम पे सेल को माइक्रोस्कोप के अंडर देखते हैं तो वहाँ पे हमें कोई डिवीजन नहीं देखने को मिलती, इसलिए इसको टर्म दी गई है रेस्टिंग। काम बहुत कर रहा है वो, ठीक है, सिर्फ वो दिख नहीं रहा। जब एम फेज है वो डिवाइडिंग फेज है जहां पे हमें एक्चुअल सेल डिवीजन देखने को मिलती है। ठीक है, तो चलो इसकी बात करते हैं हम फेजेस की, दो फेजेस की बात की। अब ये जो इंटरफेज है जिसको हमने क्या बोला, प्रिपरेटरी फेज है, रेस्टिंग फेज है, बहुत सारा काम कर रहा है, ठीक है, ये तैयारी कर रहा है। ये जो इंटरफेज है इसको भी बच्चों हम फर्दर तीन फेजेस में डिवाइड कर देते हैं। One is G one, second is S phase and third is G two.
ठीक है, तीन फेजेस हो जाते हैं बच्चों हमारे पास। ठीक है, इंटरफेज में ही अगर यहीं पे हम ड्रॉ करते हैं इसको, ठीक है, फर्स्ट फेज है हमारे पास यहाँ पे, that is, इसको थोड़ा सा हम बड़ा बना लेते हैं। ठीक है, ये हमारे पास क्या है G one, this is S, और ये हमारे पास क्या आ जाता है जी टू। इसमें से जो इंटरफेज के तीन फेजेस है G one, S and G two, इसमें से जो लॉन्गेस्ट फेज होता है बच्चों वो कौन सा होता है, जी वन। ठीक है, ये हमारी NCERT में भी बनाया गया है, ऑल्दो जो पुरानी NCERT थी उसमें एस फेज को लॉन्गेस्ट दिखाया गया था। तो जिन बच्चों के पास पुरानी NCERT है वो अपनी अपडेट कर लें। न्यू के अकॉर्डिंग क्या है, जो हमारे पास जी वन फेज है वो लॉन्गेस्ट फेज है। ठीक है, सबसे ज़्यादा सेल इंटरफेज में था, इंटरफेज में से भी अगर तीनों फेज की बात करें तो लॉन्गेस्ट फेज बच्चों हमारे पास कौन सा आ जाता है, that is G one. Ji one में सेल आया, उसमें अपने जी वन का मतलब क्या है, ग्रोथ वन। दूसरा फेज के एस, एस के मतलब है यहाँ पे सिंथेसिस, यहाँ पे सिंथेसाइज होगा। थर्ड क्या है जी टू, जी टू में भी क्या रहा, ग्रोथ फेज टू, तो ग्रोथ हुई थोड़ी सी, फिर वो एस फेज में गया, इसके बाद जी टू में गया और अल्टीमेटली कहाँ पे चला जाएगा, एम फेज में। ठीक है, तो तीनों फेजेस को एक एक करके डिटेल में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा अब हम। ठीक है, सबसे फर्स्ट फेज हमारे पास यहाँ पे कौन सा है, that is जी वन। तो अगर हम बात करते हैं जी वन की, ठीक है, जी वन फेज देखो बच्चों कहाँ पे आ रहा है, माइटोसिस के बाद आ रहा है। ठीक है, ऐसे ही हमारा सेल साइकिल कंटिन्यू होगा, जी वन से एस में जाएगा, एस से जी टू में जाएगा, जी टू से एम में और अल्टीमेटली जी वन में। ठीक है, तो इसीलिए हम इसको और क्या बोल देते हैं, पोस्ट माइटोटिक फेज। ठीक है, माइटोसिस के बाद आ रहा है पोस्ट माइटोटिक, या फिर ये एस फेज से पहले आ रहा है जिसको हम सिंथेसिस फेज बोल रहे हैं, और क्या बोल सकते हैं, प्री सिंथेसिस फेज, या फिर जी से नाम क्या है इसका, गैप फेज वन या ग्रोथ वन, ग्रोथ फेज वन। ठीक है, इसके सारे नाम ध्यान रखने हैं, हमारे पास क्वेश्चन में बच्चों कुछ भी लिखा हो सकता है। ठीक है, तो सारे ध्यान रखने हैं। माइटोसिस के बाद आ रहा है, माइटोटिक फेज के पोस्ट माइटोटिक, एस से पहले आ रहा है प्री सिंथेटिक, जी वन से ध्यान रख लेना गैप फेज वन या फिर ग्रोथ फेज वन। तो इसके नाम से क्या समझ आया हमें कि ग्रोथ फेज वन है, मतलब यहाँ पे क्या होगी बच्चों, ग्रोथ होगी। ग्रोथ होने के लिए सेल को क्या चाहिए, ठीक है, ऑल्दो ध्यान रखना जो सेल के अंदर ग्रोथ है वो कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है। ठीक है, हमारी NCERT में लाइन भी लिखी हुई है, ये नहीं सोचना कि सेल सिर्फ जब जी वन में है, ग्रोथ फेज वन में है या फिर ग्रोथ फेज टू में सिर्फ तब ग्रोथ हो रही है। ठीक है, ग्रोथ सेल की एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, वहाँ पे कॉन्टिन्यूसली साइटोप्लाज्म बनता रहता है। ठीक है, यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं ग्रोथ फेज वन की, तो सिंथेसिस के लिए सेल को ग्रो करने के लिए कुछ बायोमोलिक्यूल्स चाहिए होंगे। ठीक है, जो नाइन्थ चैप्टर में हम पढ़ते भी हैं, जैसे उसको प्रोटीन्स चाहिए, आरएनए चाहिए, कुछ अमाइनो एसिड्स चाहिए। ठीक है, तभी जो सेल है वो ग्रो करेगा, उन सब की ये सिंथेसिस करता है। ठीक है, बहुत सारी एंजाइम्स की भी सिंथेसिस करेगा ये। ठीक है, जो इससे नेक्स्ट फेज है that is S phase. यहाँ पे क्या होना, डीएनए की रेप्लिकेशन होगी, तो उसके लिए बहुत सारी एंजाइम्स चाहिए, उसके लिए जो कुछ भी चाहिए वो उन सब की सिंथेसिस भी कहाँ पे होती है, जी वन फेज में। ठीक है, यहाँ पे उसकी ग्रोथ के लिए भी क्या हो रहा है, प्रोटीन्स बन रहे हैं, आरएनए बन रहे हैं, अमाइनो एसिड्स बन रहे हैं। और यहाँ पे क्या होता है बच्चों, इसको हम बोलते हैं it is the decision making phase. It is the decision making phase. ठीक है, इस चीज को बहुत अच्छे से हम लोग ध्यान रखेंगे। डिसीजन मेकिंग क्या है कि यहाँ पे जी वन फेज में सेल डिसाइड करता है कि उसको सेल डिवीजन करनी है या नहीं करनी है। अगर ये डिसाइड कर ले जी वन कि मुझे तो डिवीजन करनी है, तो ये कहाँ पे जाएगा, एस फेज में। क्योंकि एस फेज में क्या होगा बच्चों, डीएनए रेप्लिकेशन, और डीएनए रेप्लिकेशन एक बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, वहाँ पे बहुत सारे एंजाइम्स चाहिए, बहुत सारी सेल की एनर्जी लगेगी। ठीक है, तो अगर एक बार सेल ने डिसाइड कर लिया कि हाँ हमने सेल डिवाइड करना है, तभी वो एस फेज में जाएगा, वहां पे जाके इतनी सारी एनर्जी लगाएगा अपने कि हम डीएनए रेप्लिकेशन करते हैं। अगर इसने बोल दिया नहीं करनी, ठीक है, तो ये नहीं करेगा। इसीलिए मो-, इसको बोल रहे हैं डिसीजन मेकिंग फेज, कि सेल ने डिवाइड करना है या नहीं करना है वो कहाँ पे डिसाइड होगा, जी वन में। फिर, फिर चाहे सेल को न्यूट्रिएंट्स भी ना मिले, ठीक है, अनफेवरेबल कंडीशंस आ जाए, फिर भी सेल क्या करेगा, डिवाइड करेगा अगर जी वन में डिसाइड हो चुका था। इसका जो डिसीजन है वो परमानेंट है। ठीक है, इसने सोच लिया कि हम करेंगे तो करेंगे। ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना। नेक्स्ट क्या है, ये जो हमारे पास फेज होता है G one, this is the most variable phase. ठीक है, वेरिएबल का मतलब क्या है, इसकी जो लेंथ है वो चेंज होती रहती है। जैसे हमने यहाँ पे बात की कि ह्यूमंस के अंदर क्या है, सेल साइकिल कंप्लीट होने में चौबीस घंटे लग रहे हैं, तो जो जी वन की लेंथ है वो कंपैरेटिवली लॉन्गर होगी। ठीक है, कोई बहुत जल्दी डिवाइड कर रहा है, नाइन्टी मिनट्स में डिवाइड कर रहा है, ट्वेंटी मिनट्स में डिवाइड कर रहा है, ऑब्वियसली उसका जो जी वन है शॉर्टर हो जाएगा।
ठीक है, ऑल्दो एक सेल साइकिल में तो जी वन लॉन्गेस्ट फेज ही रहेगा। ठीक है, एक सेल साइकिल चाहे वो 24 घंटे ले, चाहे 90 मिनट ले, चाहे 20 मिनट ले, जितना मर्जी टाइम ले, वहाँ पे क्या जी वन हमारा लॉन्गेस्ट फेज है। सिर्फ वेरिएबल का मतलब क्या है कि वो उसका टाइम पीरियड चेंज होता रहेगा। ऑब्वियसली अगर 23 आवर्स है इंटरफेज में तो जी वन का टाइम पीरियड ज़्यादा होगा। जहाँ पे एक सेल पूरा खुद भी एक घंटा नहीं ले रहा डिवाइड होने को, वहाँ पे हम कैसे बोल देंगे कि जी वन बहुत लॉन्गर है। ठीक है, उसके पूरे सेल साइकिल में जी वन लॉन्गेस्ट होगा, लेकिन उसका जो टाइम पीरियड है वो चेंज होता रहता है, इसीलिए हम इसको क्या बोल देते हैं, it is the most variable phase. साथ में अब जी वन में क्या होगा, यहाँ पे मैक्सिमम ऑर्गेनल्स डुप्लीकेट करेंगी। ठीक है, जो सेल के अंदर डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनल्स हैं मैक्सिमम वो भी डुप्लीकेट कर जाएँगी। ठीक है, सारी नहीं करती, दो तीन हम पढ़ेंगे जी टू में भी करती हैं, बट मैक्सिमम इसीलिए हम लिख रहे हैं कि यहाँ पे जो ऑर्गेनल्स है वो डुप्लीकेट करती हैं। अभी हमने बताया था ना कि जो पेरेंट सेल है वो डॉटर सेल में डिवाइड होगा, तो ऑब्वियसली हर पिता चाहेगा कि मेरी बेटी जब एक नए घर में जा रही है सब कुछ लेके जाए, तो इसीलिए वहाँ पे क्या हो रहा है, ऑर्गेनल्स को डुप्लीकेट करेंगे। अगर पिता के पास खुद दो ऑर्गेनल्स होंगी तभी वो अपनी बेटी को देगा, जिसके पास खुद ही कुछ नहीं है वो आगे कैसे दे देगा। तो इसीलिए यहाँ पे क्या हो रहा है, इस फेज में ऑर्गेनल्स भी डुप्लीकेट होंगी। क्लियर है? नेक्स्ट फेज आ जाता है बच्चों इसके बाद हमारे पास, that is the S phase. ठीक है, नेक्स्ट फेज हम यहाँ पे पढ़ेंगे, that is S phase. ठीक है, एस फेज को हम क्या बोल रहे हैं, सेकेंड फेज हमारे पास कौन सा है, एस फेज, या फिर इसको हम क्या बोलते हैं, सिंथेसिस फेज। सिंथेसिस किसकी होगी यहाँ पे, डीएनए रेप्लिकेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हमने ध्यान रखना है, डीएनए रेप्लिकेशन सिर्फ इसी फेज में होगी। ठीक है, डीएनए रेप्लिकेशन होगी। डीएनए रेप्लिकेशन होने के लिए यहाँ पे साथ में क्या होता है, कुछ हिस्टोन प्रोटीन की भी सिंथेसिस होती है। हिस्टोन प्रोटीन सिंथेसिस हमने जी वन में भी लिखा था, कुछ प्रोटीन सिंथेसिस होती है, लेकिन ये प्रोटीन स्पेसिफिक है जो सिर्फ एस फेज में बनेगा। ठीक है, वहाँ पे भी जी वन में कुछ प्रोटीन्स बन रहे थे, लेकिन ये बच्चों जो हमारे पास हिस्टोन प्रोटीन है वो सिर्फ कहाँ पे बनता है, एस फेज में बनता है। इसी के साथ यहाँ पे क्या होता है, सेंट्रियोल्स की भी डुप्लीकेशन होगी, सेंट्रियोल्स डुप्लीकेशन। ठीक है, ये सिर्फ एनिमल्स में होती है क्योंकि centrioles are absent in plants. ठीक है, इस चीज को भी ध्यान रखना है, कई बार जो एग्जामिनर है वो कंफ्यूज करने के लिए बच्चों को बोल देता है। ठीक है, लेकिन ध्यान रखेंगे हम कि जो सेंट्रियोल्स है वो सिर्फ होते ही एनिमल सेल्स में है। ठीक है, ये हम पढ़ेंगे जब एम फेज पढ़ेंगे कि जो सेंट्रियोल्स है वो वहाँ पे क्या करते हैं, एस्टर रेस की फॉर्मेशन करते हैं, पर वो होगी कहाँ पे, एनिमल सेल्स में, क्योंकि सिर्फ एनिमल सेल्स में क्या प्रेजेंट होता है, सेंट्रियोल। सो इसकी डुप्लीकेशन भी सिर्फ हमें कहाँ पे देखने को मिलेगी, एनिमल सेल में।
क्लियर है? ठीक है, एस फेज में क्या हो रहा है, डीएनए की रेप्लिकेशन हो रही है, मतलब डीएनए का कंटेंट डबल होगा। अगर हम बोल रहे हैं इनिशियली क्या है, डीएनए का कंटेंट टू सी था, मतलब एस फेज के बाद जी टू में कितना हो जाएगा, फोर सी, क्योंकि डीएनए की रेप्लिकेशन हुई। पर इसके साथ ध्यान रखना है कि क्रोमोसोम नंबर हमारा सेम रहेगा, chromosome number remains the same, chromosome number नहीं डबल होगा। जैसे मैंने बात की यहाँ पे क्या था, एस फेज में मान लो ये मेरे पास एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर था, ठीक है, वैसे ये मैंने क्रोमोसोम बनाया, ये हमें एक्चुअल में एस फेज में नहीं दिखता, ये हमें एम फेज में दिखेगा, ठीक है, ये सिर्फ समझाने के लिए बता रही हूँ, इस चीज़ को ध्यान रखना। एस फेज में क्या होता है, हमारे पास सिर्फ कुछ ऐसे थ्रेड लाइक क्रोमेटिन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ये क्रोमोसोम बाद में बनेंगे एम फेज में जाके, इस चीज़ को ध्यान रखना है, ठीक है। मान लो हमारे पास एस फेज में ऐसे प्रेजेंट था, ये हमारे पास एक क्रोमोसोम है, ठीक है, इसके अंदर हमें पता है क्या प्रेजेंट होगा बच्चों, यहाँ पे डीएनए प्रेजेंट है, ठीक है, दिस इज द डीएनए। अब हमने बोला कि एस फेज में क्या हो रहा है, डीएनए की रेप्लिकेशन हो रही है, डीएनए का कंटेंट डुप्ली, तो यहाँ पे क्या हुआ, ये जो क्रोमोसोम था इसके पास एक आर्म बन गई, ठीक है, इसके अंदर क्या हो गया, यहाँ पे हमारे पास डीएनए डुप्लीकेट हो गया। तो अगर डीएनए पहले टू सी था, एस फेज में जब डीएनए रेप्लिकेशन हुई है कितना हो गया, फोर सी, लेकिन जो क्रोमोसोम है बच्चों वो तो एक रहा ना, तो इसीलिए अगर हम क्रोमोसोम को पहले टू एन बोल रहे थे वो बाद में भी कितना रहेगा, टू एन। सिर्फ एस फेज में हमारे पास क्या होता है, क्रोमोसोम का नंबर, सॉरी क्रोमोसोम का नंबर सेम रहेगा, टू एन का टू एन रह रहा है, पहले भी एक था अब भी एक है। सिर्फ क्या हुआ, पहले डीएनए अगर टू सी था तो फोर सी हो जाएगा, अगर फोर सी था तो एट सी हो जाएगा। सिर्फ डीएनए का नंबर चेंज होगा, डीएनए डबल होगा क्योंकि डीएनए की रेप्लिकेशन हुई, लेकिन जो क्रोमोसोम नंबर था बच्चों वो कैसा रहेगा हमारे पास, सेम रहेगा, ठीक है। इस चीज़ को हम ध्यान रखेंगे, इसमें हमने कंफ्यूज नहीं होना। क्रोमोसोम नंबर हमारे पास चेंज होगा एम फेज में, जब हम एम फेज पढ़ेंगे वहां पे देखेंगे कैसे क्रोमोसोम नंबर चेंज हो रहा है। डीएनए यहाँ पे डबल होगा, क्रोमोसोम नंबर हमारे पास एम फेज में चेंज होगा। थर्ड फेज हमारे पास कौन सा आ जाता है बच्चों, that is the G two phase, ठीक है। थर्ड फेज हमारे पास कौन सा है, जी टू फेज, ठीक है। जी टू फेज को भी हम क्या बोल सकते हैं, गैप फेज टू या फिर ग्रोथ फेज टू, ठीक है। उसके नाम से भी हमें क्या समझ आ जाएगा बच्चों कि वो वहां पे भी क्या होनी है, ग्रोथ, ठीक है। इसको क्या बोल देते हैं, गैप फेज टू या फिर ग्रोथ फेज टू, या फिर हमने और क्या बोला था, ये सिंथेसिस वाले के बाद आ रही है, और क्या बोल सकते हैं, पोस्ट सिंथेटिक फेज, पोस्ट सिंथेटिक फ़ेज़ या फिर pre mitotic phase M phase से पहले हो रहा है। ठीक है, तो ये बहुत सारे नाम हैं, इनमें ध्यान रखना है क्योंकि कई बार एग्जामिनर कुछ भी नाम लिख सकता है तो वो हमें नहीं पता होता। ठीक है, जी टू फ़ेज़ है, gap phase two, growth phase two, मतलब इसमें भी बच्चों हमारे पास क्या होगी, ग्रोथ होगी। तो ये वहाँ पे हमने ग्रोथ फ़ेज़ वन में बात की थी कि मैक्सिमम ऑर्गेनल्स डुप्लीकेट होती हैं लेकिन सारी नहीं होती। कौन कौन सी नहीं हो रही थी वो यहाँ पे हो जाएँगी, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, जो सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनल्स हैं वो यहाँ पे डुप्लीकेट होती हैं। मैक्सिमम ऑर्गेनल्स जी वन में हुई थी, माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट की तरह कुछ ऑर्गेनल्स हैं जो कहाँ पे डुप्लीकेट होंगी हमारे पास, ग्रोथ फ़ेज़ टू में। ठीक है, यहाँ पे भी क्या होगा, कुछ प्रोटीन्स बनेंगे, कुछ प्रोटीन आरएनए की सिंथेसिस होगी तभी तो ग्रोथ होगी। प्लस यहाँ पे क्या होता है बच्चों, ट्यूबुलिन प्रोटीन बनता है, ट्यूबुलिन प्रोटीन की सिंथेसिस होगी। एक प्रोटीन हमने एस फ़ेज़ में याद किया था, that is histone protein. एक प्रोटीन हम यहाँ पे याद करेंगे, that is the tubulin protein. Tubulin protein क्या करेंगे, स्पिंडल फाइबर्स की फॉर्मेशन करेंगे। ठीक है, उसका रोल भी बच्चों हम एम फ़ेज़ में पढ़ेंगे। तो दो प्रोटीन्स के नाम है वो ध्यान रखने हैं क्योंकि वो स्पेसिफिक हैं, कौन से फ़ेज़ में बन रहे हैं। ठीक है, एस फ़ेज़ में बच्चों हमारे पास बनेगा हिस्टोन प्रोटीन और ट्यूबुलिन प्रोटीन कहाँ पे बनता है हमारे पास, जी टू फ़ेज़ में। इसके बाद क्या होगा, ग्रोथ होगी, ग्रोथ होगी अल्टीमेटली हमारे पास जो सेल है वो कहाँ पे चला जाएगा, माइटोटिक फ़ेज़ में, सेल वहाँ पे जाके डिवाइड कर जाएगा। ठीक है, जी वन था, ग्रोथ हुई, एस में गया, डीएनए की रेप्लिकेशन हुई, जी टू था, फिर से थोड़ी बहुत ग्रोथ हुई, अल्टीमेटली एम फ़ेज़ में चला गया, डिवाइड कर लिया। अब देखो यहाँ पे मान लो जो सेल था, ठीक है, एक सेल था ना, ये डिवाइड करके अब ये दो सेल्स बन गए। यही पढ़ रहे हैं ना हम, सेल साइकिल था, ग्रो हुआ, डिवाइड हुआ, दो डॉटर सेल्स बन गए। अब फिर से क्या होगा, ये सेल साइकिल चलेगा, ये सेल ग्रो करेगा, डिवाइड करेगा, दो डॉटर सेल्स बन जाएँगे, मतलब ये प्रोसेस हमारे पास चलता रहेगा। अब क्या होगा, अगर ये सेल सोच ले मैंने तो डिवाइड ही नहीं करना, मैंने नहीं डिवाइड करना, फिर क्या होगा, फिर थोड़ी ना ये प्रोसेस चलेगा। ये प्रोसेस कब चल रहा है, जब किसी सेल ने सोच लिया कि हमने डिवाइड करना है, ग्रो करेंगे, डिवाइड करेंगे, ग्रो करेंगे, डिवाइड करेंगे, मतलब हम तो वही पुरानी चीज़ें चलाते रहेंगे। मान लो कोई सेल है वो क्रांतिकारी निकल आया, उसने सोचा तुम लोग जाओ अपना ग्रो करो, डिवाइड करो, मैंने नहीं तुम्हारे पीछे जाना, मैं तो भीड़ से अलग जाऊंगा, मैं नहीं डिवाइड करूंगा, तो वो सेल का क्या होगा। ठीक है, हमने बोला था ना जीवन में वो कैसा था, डिसीजन मेकिंग फ़ेज़, वहां पे डिसाइड होता है कि हमने डिवाइड करना है नहीं करना। यहाँ से तो एम फ़ेज़ से सेल एक बार जी वन में जाएगा, जी वन में जाके उसने डिसीजन ले लिया, भीड़ जो मर्जी करे मैं उनके पीछे नहीं जाऊंगा, मैंने सोचा मैंने डिवाइड नहीं करना, तो ये सेल ऑब्वियसली जी वन से एस में तो नहीं जाएगा, उसने यही डिसीजन लिया ना। तो ये सेल बच्चों हमारे पास कहाँ पे चला जाता है, यहाँ से जी नॉट में।
ठीक है, अगर वो क्रांतिकारी निकला, उसने सोचा भीड़ जहाँ मर्जी जाए, हम नहीं तुम्हारे पीछे जा रहे, हम तो अपना अलग से डिसीजन लेके बैठेंगे, हम कहाँ जाएँगे, जी नॉट में, मैंने नहीं डिवाइड करना दोबारा से, ठीक है, मेरा हो गया जो होना था, मैंने दोबारा डिवाइड नहीं करना। तो वो सेल कहाँ जाता है, जी नॉट में। जी वन इसीलिए बोला था, ध्यान रखना है वो कैसे decision making phase. G one में आके अगर सोचा कि डिवाइड करना है तो यही साइकिल चलता जाएगा एस जी टू एम। अगर सोच लिया नहीं डिवाइड करना तो जी वन से वो कहाँ जाएगा, जी नॉट में। ठीक है, जी not phase कौन सा हो जाता है, इसको हम बोल देते हैं क्विसेंट फेज। ठीक है, जब सेल डिवाइड नहीं करेगा। ठीक है, जी नॉट क्या होता है, it is quiescent phase. ठीक है, जैसे कुछ सेल्स होते हैं हमारी बॉडी में, लाइक हम बोल सकते हैं हार्ट सेल्स, हार्ट सेल्स या फिर न्यूरॉन्स। ठीक है, वो डिवाइड ही नहीं करते, these cells do not divide. तो ऑब्वियसली अगर ये सेल्स डिवाइड नहीं कर रहे तो उनमें ये वाला Cell Cycle नहीं चल रहा। तो ये सेल्स हमें कहाँ पे मिलते हैं, जी नॉट में। अब बस कुछ सेल्स क्या होते हैं जो ओकेजनली डिवाइड करते हैं, मतलब ये अगर Cell Cycle चल रहा है तो लगातार चल रहा है ना। अगर मान लो कुछ सेल्स है कि अभी नहीं डिवाइड करना, हम कुछ टाइम के बाद करेंगे, ठीक है, वैसे सेल्स भी हो सकते हैं जो ओकेजनली डिवाइड करते हैं, तो वो क्या करेंगे, जी नॉट से जी वन में आ जाएँगे, फिर डिवाइड करेंगे। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि हमने करना ही नहीं है। अगर इमरजेंसी पड़ गई, कुछ टिश्यू मेरा डैमेज हो गया, उसको रिपेयर की रिक्वायरमेंट है, तो क्या होगा, जो सेल्स जी नॉट में चले गए थे, जो अड़ियल थे, पर उसको लगा कि हाँ मेरे दोस्त को मेरी ज़रूरत है, तो वापस आएगा। होता है ना बहुत बार दोस्तों में लड़ाई होगी, वो बात नहीं कर रहे, पर ये भी तो होता है कि अगर उसको कभी ज़रूरत पड़ी हम जा सकते हैं उससे बात करने, ये भी नहीं नहीं जाएँगे। तो अगर इसने डिसाइड कर लिया था मैं नहीं, मैंने नहीं डिवाइड करना, पर उसने देखा किसी टिश्यू को ज़रूरत है मेरी, वहाँ पे न्यू सेल्स चाहिए, तो ये क्या करेगा, वापस से जीवन में आएगा, डिवाइड कर जाएगा। ठीक है, जैसे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं यहाँ पे, लाइनिंग ऑफ स्टमक। ठीक है, हमें पता है हमारे स्टमक के अंदर क्या होता है, एसिड होता है, जिसको हम एच सी एल बोलते हैं। ठीक है, एच सी एल के कारण क्या होता है, हमारे जो सेल्स के, अ, स्टमक की लाइनिंग है उसके सेल्स डैमेज होते रहते हैं। तो वीक में एक दो बार क्या होता है, वहाँ के स्टमक के सेल्स डिवाइड करते रहते हैं, मतलब रेगुलर नहीं करते। जब क्या होता है डैमेज हो जाते हैं तब आखिर डिवाइड कर लेते हैं। ठीक है, ये उसकी एग्जाम्पल आ गई जो डिवाइड ही नहीं करते, हार्ट सेल एंड न्यूरॉन्स। तो बेसिकली जब सेल डिवाइड करेगा तो ये प्रोसेस कॉन्टिन्यूसली चलेगा। अगर कोई क्रांतिकारी निकला, हमने नहीं करना, तो वो कहाँ पे चला जाता है, जी नॉट में। ठीक है, पर एक चीज ध्यान रखनी है, जी नॉट में हम ये नहीं बोलेंगे कि सेल्स एक्टिव नहीं है। ठीक है, सेल्स आर मेटाबॉलिकली एक्टिव। ये हमने पिछले चैप्टर में भी पढ़ा था बच्चों कि अगर किसी सेल में मेटाबॉलिज्म नहीं हो रहा तो वो लिविंग ही नहीं रहेगा। ठीक है, ये ऑल्दो हम बोल रहे हैं they do not proliferate, मतलब ये सेल्स डिवाइड नहीं कर रहे हैं, बट ये सेल्स मेटाबॉलिकली एक्टिव रहेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे हम। ये नहीं सोचना उनमें कोई मेटाबॉलिज्म ही नहीं हो रहा क्योंकि वो डिवाइड नहीं कर रहे। लिविंग है तो मेटाबॉलिज्म होगा, because metabolism is a defining feature. ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, टिल then keep learning.